राची के बुंडू थाना छेतर के राची टाटा हाइवे फोर लेंद तुन्जू मोड के पास देर राथ दो ट्रक और एक पिकप वैन में टककर हो गई यह घटना राथ के करीब सड़े 9 बजी की है जहां तीनों गाड़ियों में इतनी जुर्दा टककर हुई कि पिकप वैन पूरी तरह से छतिग्रस्थ हो गया और घटना स्थल पर ही पिकप वैन चालक की मौत हो गई लोगों ने बताया कि सड़क दुर घटना के बाद से चालक का सव गाड़ी के नीचे दबा हुआ है खबर लिखे जाने तक सव को निकाला नहीं गया था सुचना मिलने के बाद भी पुलीस घटना स्थल पर नहीं पहुँची जिस कारण पूरी रात पीकप वैन के चालक का सव लावारीस हालत में रास्ते पर पढ़ा रहा जिसके कारण ग्रामीनों में काफी आक्रोस है जानकारी के अनुसा ट्रक लखिमपूर से आ रही थी जिसमें गुर लदा हुआ था रात भर सड़क पर पढ़े रहने के कारण गुर रिसकर बह रहा है जिसके कारण आने जाने वाले लोगों को भी काफी परिसानी हो रही है सलक पर गुडबाने के कारण बाइक और स्कूटी चालक के लिए मुसिबत बनी हुई है घटनास्थल के पास से गुजरने वाली बाइक और स्कूटी स्लिप होकर गिर रहे हैं